हेलो बच्चों, my name is Madhu Bhalla. अ, मैंने पहले भी वीडियो पोस्ट करे आपने पसंद किए हैं। आज मैं एक नया टॉपिक लेके आ रही हूँ। ये है टॉपिक एट्थ क्लास का, power and exponent. Power and यहाँ एक्सपोनेंट, ओके, ठीक है, जहाँ आपकी बुक में होएगा एक्सपोनेंट एंड पावर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इस क्लास में हम सिर्फ बेसिक सीखेंगे। अगर आपको बेसिक सीखने हैं तो अपनी नोटबुक पास रखो और जो मैं बना आपको बता रही हूँ अपनी कॉपी पे सीरियल वाइज नोट करो, क्योंकि प्रॉब्लम is that math में सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों को ये आती है कि सीधे क्वेश्चन शुरू करते हैं, उनको बेसिक पता ही नहीं होता। जब आपको बेसिक ही नहीं आता तो आप क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर पाओगे? और अगर आपको बेसिक एक बार समझ आ गया तो ये मेरी गारंटी है कि आप कोई भी बुक उठाओ, कहीं से भी क्वेश्चन आए, आपके इजीली सॉल्व होंगे। बट आपको जो है बेसिक से होते हुए क्वेश्चन पे जाना है, ये आपकी की पॉइंट है, ठीक है। बेसिक जो है हमारे किसी भी टॉपिक के की पॉइंट होते हैं, ठीक है। अगर किसी को की पॉइंट्स आते हैं तो उनके जो है क्वेश्चन आसान आसानी से होते हैं। तो अब मैं बेसिक स्टार्ट कर रही हूँ, ध्यान से सुनना। यहाँ पे जो टॉपिक है ये देखो, अपनी कॉपी पे लिखो, यहाँ पे एक बॉक्स बनाओ छोटा सा, यहाँ पे लिखो बेस और यहाँ पे लिखो पावर, ओके। अब देखो यहाँ पे बेस, यहाँ पे पावर, कहने का मतलब अगर आपको ऐसा लिखा आ जाए तो अगर आपको पूछा जाता है कि what is the base of, तो यहाँ पे बेस आपका बनेगा ये, बेस ये है और ये आपका पावर है, इसको एक्सपोनेंट भी बोलते हैं और एक्सपोनेंट, और इसको एक और नाम से जाना जाता है इंडिसेस, ओके। मतलब पावर का मतलब है एक्सपोनेंट और इंडिसेस, ठीक है। टू इज द बेस और three is the power, okay. तो अगर आपको बेस पूछा है तो आप आंसर लिखोगे टू, अगर आपको जो है पावर पूछी है तो आप लिखोगे थ्री, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। अगर आपको क्वेश्चन ये दे दिया फाइव की पावर थ्री, तो बेस इज फाइव और पावर इज थ्री, ठीक है। समटाइम आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि इसमें जो है एक्सपोनेंट फॉर्म लिखो, एक्सपोनेंट फॉर्म में आंसर देना है। एक्सपोनेंट फॉर्म कैसे, ये देखो two into two into two.
जैसे ये लिखा है, अब इसको एक्सपोनेंट पावर में लिखना है तो क्या लिखोगे? One two three four five, that mean two की power five. This is a exponent power, ठीक है, this is a exponent form, मतलब उसको पावर वाली फॉर्म में लिखना है। जैसे आपको ये लिखा है, अब देखो इसको क्या लिखोगे, सोचो, ये ए कितनी बार है, थ्री टाइम, तो आप लिखोगे ए की पावर थ्री। बी कितनी है, टू टाइम, तो बी की power two. This is a exponential form. अगर सम टाइम ऐसा लिखा हो ए की power a, a into a, b into b into b और समटाइम सी इंटू सी, तो आप इसको कैसे लिखोगे? अब देखो ए कितने टाइम है, टू टाइम, तो you will write ए की पावर टू, बी कितने टाइम है, बी की पावर थ्री और सी की power two. This is your answer. Okay, ये आपके आंसर बनेंगे, ठीक है। अगर एक और बताती हूँ, देखो ये वन क्वेश्चन हो गया, ये टू, ये थ्री, <coughs> ये फोर को देखो, अगर ऐसे लिखा हो two into two into two, three into three into four, ठीक है, तो आप इसको कैसे लिखोगे ये बताओ, सोचो जरा इसको, देखो क्या आंसर होना चाहिए। ठीक, एग्जैक्ट जो मैं सोच रही हूँ आपने भी वही सोचा होगा, टू की पावर थ्री, थ्री की पावर टू, फोर की पावर वन। ओके, ये एक टाइप के क्वेश्चन आपको ऐसे पूछे जाते हैं। अब अगर मान लो आपको ऐसे पूछा जाता है, <clears throat> एक फॉर्मूला नोट करो, ये आपका फॉर्मूला है। अगर ऐसे लिखा है ए की पावर माइनस एम, तो हम इसको ये लिख सकते हैं वन अपॉन एम। ये मैंने क्यों लिखा, यहाँ पे नेगेटिव पावर थी, हमने इसको पॉजिटिव पावर में कन्वर्ट किया तो हम इसको जो है नीचे ले आए, तो ये बन गया। आपने वन लगाना है और यहाँ पे ए की पावर एम लिख देना है। अगर ऐसे दिया हो इस फॉर्म में क्वेश्चन पी अपॉन क्यू, यहाँ पे पावर माइनस एम, अब देखो कैसे होएगा, मैं इसको लिख रही हूँ Q upon P power M, ठीक है, मैंने यही रूल लगाया। अब देखो कैसे लगाया, वो ध्यान देने वाली बात है। मैंने लिखा पी अपॉन क्यू, हमें क्वेश्चन ये था, ठीक है, हमने फॉर्मूला ये पढ़ा है ए की power minus M equal to one upon A की पावर एम। ओके, ये पूछा है। अब देखो मैंने क्या कर किया, वन लिखा, वन के नीचे पी अपॉन क्यू, और यहाँ पे पावर पॉजिटिव हो गई। अब ये जो है यहाँ पे बना, ये जो ऊपर जाएगा, ये जहाँ ऐसे लिख लो p की पावर m, q की पावर m, q ऊपर चला गया, q की पावर m, p की पावर m। तो कहने का मतलब है मैं इसको जो ये लिख सकती हूँ q upon p इसकी होल पावर m। m मैंने इसलिए लिखा क्योंकि दोनों तरफ सेम पावर है। ओके, चलो इसी टाइप का एक क्वेश्चन करते हैं। पहले आप इसको नोट कर सकते हो, अगर आपको कोई डाउट है तो आप वीडियो को पॉज करो, इसको दोबारा से देखो, फिर आगे बढ़ना। ओके, चलो मैं आपको इसी तरह का एक क्वेश्चन करवाती हूँ, देखो कैसे करेंगे। अब पहले तो फॉर्मूला था, हम क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे है थ्री की power three upon four, power दिया है माइनस थ्री। ओके, तो मैंने क्या किया, वन लिखा, अपॉन में लिखा थ्री अपॉन फोर, इसकी होल पावर थ्री, क्योंकि जब आप वन के नीचे लेके आओगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। अब मैंने लिखा वन, थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर थ्री। अब इसको मैं ये लिख सकती हूँ, ये ऊपर चला जाएगा वन के पास, तो ये बना फोर की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री, तो मतलब फोर अपॉन थ्री ये होल पावर थ्री। ओके, क्योंकि पावर दोनों की सेम है तो मैं इसको जो है होल ब्रैकेट में लिख सकती हूँ। कहने का मतलब ये है, अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है टू की पावर फाइव यहाँ पे माइनस थ्री, अगर आपको ये तो था कि सॉल्व करके दिखाना है, ठीक है, अगर मान लो यही क्वेश्चन आपको वन मार्क्स में आ जाता है तो ये वाला क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा टू मार्क्स में आएगा। अगर मान लो ये क्वेश्चन आपको वन मार्क्स में आ जाता है तो तब कैसे करोगे? आपने कुछ नहीं करना, आप क्या करोगे, इसको उल्टा लिख दो, फाइव बाय टू की power three, this is the answer. एक और क्वेश्चन करवा देती हूँ, जैसे आपको लिखा है a upon b power four minus four, यहाँ पे माइनस फोर, तो आप क्या लिखोगे, बी अपॉन ए, ठीक है, तो पावर पॉजिटिव आ गई। होप सो आपको ये क्लियर होएगा। आगे चले, अब हमको मैं जो अभी करा रही हूँ इसी के बेस क्वेश्चन करवा देती हूँ। आप अपनी कॉपी पे लिखो, जैसे क्वेश्चन आ जाए आपको टू की पावर माइनस थ्री, तो आप क्या लिखोगे, वन लिखोगे, नीचे लिखोगे टू की पावर थ्री, तो यहाँ पे आ गया टू को एक्सपेंड कर दो, थ्री टाइम लिखो, answer is one by eight, this is the answer. Okay, अब देखो फोर्थ क्वेश्चन, थ्री की पावर माइनस फोर, वन लिखा, थ्री की पावर फोर, पॉजिटिव हो गया। अब थ्री को फोर टाइम लिख दो।
तो ये कितना बना? वन अपॉन एट्टी। ठीक चलो ठीक है, आपको समझ आया? आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन और लेती हूँ। यहाँ पे लिखा मैंने two by three power minus three. अगर तो वन मार्क्स का क्वेश्चन है तो सोचने की जरूरत ही नहीं है, आप लिखो थ्री बाय टू, इसको उल्टा किया और पावर जो है पॉजिटिव कर दी। लेकिन अगर यही क्वेश्चन आपको टू मार्क्स में पूछा जाता है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे लिखा two by three minus three, यहाँ पे लिखो one upon two by three, पहले इसकी पावर पॉजिटिव करी, उसके बाद जो है इसको एक्सपेंड कर दो, टू की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री, ये यहाँ पे जाएगा। ये एरो मैं आपको समझाने के लिए लगा रही हूँ, आपने पेपर में ऐसे मेंशन नहीं करना। तो थ्री की पावर थ्री ऊपर, टू की पावर थ्री, तो इसकी पावर ध्यान से देखनी है। अगर तो पावर कॉमन है तो आप लिखोगे थ्री बाय टू ऐसे लिख दो, अगर कॉमन पावर है तो इसको ब्रैकेट्स लगा के यहाँ पे लगाओ ब्रैकेट और यहाँ पे लिखो three. This is the answer. Hope so आपको इतना समझ आया होगा। आगे वाले टॉपिक पे चलती हूँ। अगर आपको अभी भी इसमें कोई डाउट है तो आप जो है इस वीडियो को पॉज करके दोबारा से पीछे करके फिर दोबारा देखो, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है multiplicative inverse, multiplicative inverse, multiplicative inverse कैसे? अगर आपको ये दिया है आप इसको सीधा ए की पावर एम पॉजिटिव लिखोगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है टू की पावर माइ, अगर पूछा जाए कि इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लगाओ, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, तो क्या लिखोगे आप? टू की पावर फोर, ठीक है। ये ऊपर वाला क्वेश्चन और ये इसमें फर्क है, इसमें पूछा है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, तो टू की पावर माइनस फोर, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव टू की पावर फोर। अगर ऐसे होता थ्री की पावर, या इसी को ऐसे लिखा होता कि टू की पावर फोर, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताओ, तो आप क्या लिखोगे, यहाँ पे टू, यहाँ पे minus four. This is the answer. एक क्वेश्चन और लेते हैं, कंफ्यूज नहीं करते। यहाँ पे देखो, अगर आपको दिया है थ्री की पावर फोर, आपको पूछा है find the multiplicative inverse, question लिखना चाहते हो तो लिख लो, क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा, find the multiplicative inverse of three की पावर फोर, तो आप इसका आंसर लिखोगे। अब इसका पूछा है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, तो आप लिखोगे थ्री की पावर माइनस, तो पावर जो है माइनस में होएगी। अगर आपको यही क्वेश्चन एक और करा देती हूँ क्वेश्चन, अगर आपको लिखा होता कि find the multiplicative inverse minus three, three minus four, power जो है माइनस में, तो आप इसका आंसर लिखते पॉजिटिव। ठीक है, उल्टा लिखा जाता है। ओके, समझ आया ये कैसे उल्टा है? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता है जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर वन आएगा। कैसे आएगा वो देखो। अगर मान लो मैं लिखती हूँ इसका जो है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मतलब इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हुआ थ्री की पावर फोर, तो अगर मैं इसको लिखूं तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ वन अपॉन थ्री की पावर फोर, तो ये जब कटेंगे तो आंसर जो है वन आएगा। This is the answer. ये कट करने पर इनका आंसर वन आता है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब एक दूसरे का उल्टा। ठीक है, इसका लिखोगे तो ये वन अपॉन थ्री की पावर फोर पॉजिटिव हो गया, इसको कैंसिल करोगे तो answer is one. Is this clear? एक क्वेश्चन और करा देती हूँ, लिखो। यहाँ पे अगर ऐसे दिया है सेवन की power minus two, find the multiplicative inverse, तो यू कैन राइट सेवन की पावर टू, तो यहाँ पे सेवन इंटू सेवन तो फोर्टी नाइन, एक्सपेंड कर देना, आंसर आ जाएगा। Is this clear? Expand करना ज़रूरी होता है। जैसे अभी मैंने आपको क्वेश्चन करवाए हैं, जैसे यही था क्वेश्चन कि अगर इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स किया तो ये थ्री की पावर फोर, इसको थ्री फोर टाइम लिखो और मल्टीप्लाई कर दो, ये नाइन नाइन थ्री द ट्वेंटी सेवन, तो दिस इज एट्टी वन। ठीक है, होप सो आपको समझ आया होगा। अब देखो कुछ और रूल्स हैं इसमें। इसमें रूल्स है लॉ ऑफ, लिखो अपनी कॉपीज पे, पहले आप बेसिक लिखो लॉ ऑफ एक्सपोनेंट। ठीक है, अब देखो ध्यान से देखना ताकि आपको समझ आए। अगर फर्स्ट रूल ये कहता है कि लॉ ऑफ एक्सपोनेंट का ए की पावर एम, ए की पावर एन, सबसे पहले आपने क्या करना है, इसका बेस देखो, बेस जो है सेम होना चाहिए, पावर चाहे डिफरेंट है कोई चक्कर नहीं, लेकिन बेस जो है सेम होना चाहिए। कहने का मतलब बेस आर सेम, बेस जो है सेम है, दोनों का बेस सेम है, तो पावर इज डिफरेंट।
अगर बेस सेम है तो पावर जो है ऐड होएँगी और बीच में मल्टीप्लाई का साइन होना चाहिए। दोबारा सुनो मैंने क्या बोला। सबसे पहले जब भी इस टाइप का आपको क्वेश्चन आ जाए तो आपने क्या करना है, सबसे पहले ये देखो कि इसका बेस सेम है। पहले तो आप बेस देखोगे, ये ए है, ये भी ए है, तो that mean base जो है सेम है, पावर डिफरेंट है डजेंट मैटर, बट ये वाला साइन देखना है कि क्या है। यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो इसका रूल होता है कि अगर बेस are same तो पावर जो है ऐड होएँगी। जैसे ए इसका आंसर आएगा A M plus N, okay. Base एक बार लिखा, ऊपर पावर ऐड कर दी, क्यों करी? क्योंकि बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है। दोबारा सुनो, अगर बेस are same, ठीक है, बेस सेम है तो पावर जो है ऐड होएँगी। जैसे अब क्वेश्चन लेती हूँ, कैसे करते हैं। अगर आपको क्वेश्चन दिया है ए की पावर थ्री, ए की पावर टू, ओके, ये आपका क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ पे मैंने देखा यहाँ पे बेस सेम है, मैंने बेस लिख दिया, सेम बेस है, और मैंने ये भी देखा कि यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है। तो बीच में अगर मल्टीप्लाई का साइन है और बेस सेम है तो इसमें पावर जो है ऐड हो जाती है, तो आपके पास ए की पावर फाइव आए, ओके। एक क्वेश्चन और करते हैं, जैसे लिखा है टू की पावर थ्री, थ्री की पावर टू, सॉरी यहाँ पे थ्री की पावर, यहाँ पे टू लिखा है, यहाँ पे टू, टू की पावर फाइव, तो क्या लिखूँगी मैं, टू थ्री प्लस फाइव, तो आंसर is to की पावर एट। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, अगर लिखा है ए माइनस थ्री, ए की पावर माइनस टू, मैंने क्या बोला कि अगर बेस सेम है, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो आप इसको ऐड करोगे। कैसे लिखेंगे, ए माइनस थ्री, यहाँ पे माइनस लगाओ, ठीक है, यहाँ पे पहले क्योंकि प्लस करना है तो आप, मैंने क्या बोला, बेस सेम है, मल्टीप्लाई का साइन है, तो यहाँ पे सेम बेस लिख के जो इसकी पावर्स है ऐड हो जाएँगी। तो कहने का मतलब है ऐसे इसको लिख लो। तो इसको नेक्स्ट स्टेप में माइनस थ्री ब्रैकेट ओपन कर दो, तो आपके पास आंसर आया ए की पावर माइनस फाइव। अब इसको पॉजिटिव करेंगे, ए की पावर फाइव, ठीक है, ये आंसर है। एक क्वेश्चन और लेती हूँ, कॉपी पे लिखो, थ्री की पावर माइनस फोर, थ्री की पावर माइनस फाइव, ओके। अब देखो मैंने देखा यहाँ पे बेस सेम है, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो मैंने लिखा थ्री माइनस फोर प्लस करनी है पावर्स, पहले मैंने ऐसे लिख दिया, फिर मैंने लिखा three minus four minus five, तो पावर क्या आई, थ्री की पावर माइनस नाइन। तो अब मैं इसको पॉजिटिव करूंगी तो कि ये क्या आ जाएगा, वन अपॉन थ्री की power nine, okay, this is the answer.
कहने का मतलब है कि जो अभी हमने रूल पढ़ा, ए की पावर एम, ए की पावर एन, अगर बेस जो है सेम है तो बीच में मल्टीप्लाई का साइन है तो आप क्या करोगे कि बेस लिखोगे और पावर्स को ऐड कर दोगे। ये इसका फर्स्ट रूल है, ठीक है, जो अभी तक हमने सीखा। अब इसका सेकंड रूल देखो। सेकंड रूल हमें ये कहता है कि यहाँ पे बेस सेम होने चाहिए। ये देखो जो साइन है ये वाला पहले मल्टीप्लाई में था, अब है डिवाइड में, तो क्या करेंगे, बेस तो सेम है, बेस लिखा, अब बीच में डिवाइड का साइन है तो हम ए एम माइनस एन लिखेंगे, पावर जो है माइनस हो जाएँगे अगर डिवाइड का साइन है। इसका एग्जाम्पल देखो, अगर आपको दिया है ए की पावर थ्री डिवाइड ए की पावर टू, तो मैं क्या लिखूंगी, ए थ्री माइनस टू, तो आंसर is a की पावर वन। मेंशन करने की जरूरत नहीं होती वन को, तो उसको एज it is लिख दो a, this is the answer. एक और क्वेश्चन करते हैं, ए की पावर फोर, ए की पावर फोर डिवाइड ए की पावर, अगर मैं मान लो यहाँ पे फाइव लिखती हूँ, अब क्या करना है, बेस सेम है, हमने देखा बीच में डिवाइड है तो बेस लिखा ए, तो पावर्स को माइनस कर दिया, ये आया माइनस वन। अब इसको पॉजिटिव कर दो, नीचे लिखो वन अपॉन, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन करते हैं, ये सेकंड क्वेश्चन था। थर्ड देखो, अगर लिखा है थ्री की पावर फोर डिवाइड थ्री की पावर टू, तो मैंने इस सबसे पहले नोटिस किया कि बेस सेम है, बीच में डिवाइड है, तो ये थ्री फोर माइनस टू, तो आपके पास आ गया थ्री की पावर टू। अब इसको ओपन कर दो, एक्सपेंड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? हाँ, एक और क्वेश्चन लेती हूँ, ये देखो, अगर लिखा है थ्री की पावर माइनस फोर, थ्री की पावर माइनस टू, ठीक है। अब पावर जो है दोनों माइनस में है, तो कैसे करेंगे, पहले तो नोटिस करेंगे कि बेस देखो सेम है, सेम है जी। अब यहाँ पे क्या है, डिवाइड है, ठीक है, डिवाइड है तो हम बेस लिखेंगे थ्री। अब डिवाइड के करके ये आपस में क्या हो रहा है ये बताओगे, ये जो है आपस में क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, तो कैसे लिखेंगे, minus four minus minus two, तो ये बना थ्री माइनस फोर, ये वाला माइनस और ये वाला माइनस दोनों प्लस हो गए, आपके पास आंसर आया थ्री की पावर माइनस टू, तो आंसर is one upon three की पावर टू, तो this is nine. Okay, this is the answer. एक और क्वेश्चन करते हैं माइनस में ही।
अगर आपको दिया है फाइव की power minus three divide five की पावर माइनस वन, तो मैंने क्या किया, सबसे पहले हमारे दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए कि बेस देखो, बेस क्या है, बेस सेम है जी, हाँ जी सेम है, पाँच लिखा, अभी ऊपर लिखो माइनस थ्री, बीच में क्योंकि बीच में डिवाइड का साइन है तो माइनस होगा, तो यहाँ पे लिखा मैंने फाइव माइनस थ्री, ये माइनस माइनस दोनों प्लस होएँगे, तो यहाँ पे आपके पास आया फाइव माइनस टू, तो यहाँ पे वन अपॉन फाइव की power two, this is answer twenty five. ठीक है, तो ये रूल क्या बना, एक रूल सबसे पहले जो पढ़ा हमने, मैं रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको याद हो जाए। हमने पढ़ा कि अगर बेस सेम है और बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, बेस ये होता है, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो पावर जो है ऐड होंगी, ये फर्स्ट रूल था। सेकंड रूल हमने ये पढ़ा कि बेस सेम है और बीच में डिवाइड का साइन है, तो यहाँ पे m into minus N हो, पावर जो है आपस में माइनस हो जाएँगे। अब इसका थर्ड रूल कर रहे हैं। बच्चा लोग अगर आपको समझ आ रहा है ना तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, और इसको लाइक करना और मेरे को मोटिवेट करना ताकि मैं आपके जो है कोर्स को पूरा कर सकूं, क्योंकि आपको जब चीज़ें सिखाते हैं, बच्चे सीखते हैं और उनके रिजल्ट आते हैं ना, तो बड़ी सेटिस्फेक्शन होती है। तो अब आपको मैं इसका थर्ड रूल करा रही हूँ। यहाँ पे है ए की पावर m और यहाँ पे n। अब देखो ये जो दोनों पावर्स हैं आपस में मल्टीप्लाई हो जाती हैं, एम एन। अब क्वेश्चन करते हैं इसका कैसे, देखो टू की पावर थ्री, यहाँ पे लिखा मैंने टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, टू की पावर सिक्स। ओके, एक क्वेश्चन और करते हैं। अगर यहाँ पे लिखा है ए की पावर थ्री, बाहर लिखा है टू, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इन दोनों को करेंगे मल्टीप्लाई, तो ये बन गया ए की power six. Okay, is this clear? तो ए की पावर सिक्स, इसको तो आप एक्सपेंड भी कर सकते हो, इसको सिक्स टाइम लिखो टू को, ठीक है, थ्री और three six, this is answer sixty four. Okay, A की पावर सिक्स है, इसको एज it is रहने दो, इसको जो है छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको जो है आप सेम लिखोगे। अब देखो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे है ए की पावर फाइव और यहाँ पे अगर मान लो ए होता, जहाँ यहाँ पे बी होता, तब क्या करते, दोनों को मल्टीप्लाई करते, ए की फाइव, this is answer. एक और कर लेते हैं।
थ्री की पावर फोर, यहाँ पे लिखेंगे टू, तो ये पावर जो है आपस में मल्टीप्लाई हो जाएँगी, थ्री यहाँ पे बनेगा four to the eight answer. Okay, अब देखो ये हमारा थर्ड रूल था, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ। जब हमने पढ़ा कि ए की पावर m into ए की पावर m n, तो अब देखो बेस are same, बीच में मल्टीप्लाई का साइन, तो m ये पावर जो है ऐड हो जाती है। सेकंड रूल हमने ये पढ़ा कि ए की पावर m divide ए की पावर n, तो अब बीच में डिवाइड है, बेस सेम है, तो आप इसको माइनस कर दो। थर्ड रूल आपने ये पढ़ा कि अगर जो है ऐसे दिया है ए की पावर m bracket के बाहर n, तो ये जो है पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी m और n। अब फोर्थ रूल ये कहता है कि अगर आपके पास ये दिया है, फोर्थ रूल लिखो, अगर आपको ये दिया है ए बी पावर एम, अब देखो ये जो दोनों नंबर हैं, ये टू नंबर्स जो हैं ये दोनों डिफरेंट हैं ए बी, तो अगर ये दोनों डिफरेंट हैं तो इनकी पा इसको कैसे लिखेंगे, ए की पावर एम, ये जो पावर है इसकी भी पावर बनेगी और इसकी भी पावर बनेगी, बी की पावर एम। जैसे इसके क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं वो देखो, अगर आपको लिखा है सिक्स की पावर यहाँ पे थ्री, तो अब देखो पहले आप इस सिक्स के फैक्टर करोगे, सिक्स के फैक्टर होते हैं टू इंटू थ्री, तो मैंने इसको लिखा टू इंटू थ्री, ठीक है, टू इंटू थ्री, तो यहाँ पे पावर थ्री। तो अब मेरे को अगर इसको इस फॉर्म में लिखना है तो मैं लिखूंगी टू की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री। आप इसको एक्सपेंड करके लिख सकते हो, मतलब टू को यहाँ पे लिखेंगे ये थ्री टाइम, थ्री को भी थ्री टाइम लिखो, ठीक है, और यहाँ पे जो है इसको मल्टीप्लाई कर देना, आपके पास आंसर। जैसे यहाँ पे eight, three three the nine, nine three the twenty seven, तो यहाँ पे जो है इसको मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे जो है सिक्स फाइव आया, सोलह और पाँच आंसर। ओके, ये आपके पास आंसर, ठीक है। अगर आपको ऐसे दिया हो five into four power two, तो कैसे करेंगे, क्योंकि पहले इसको देखो, ये दोनों डिफरेंट है, ये हमारा ए बन रहा है और ये हमारा बी बन रहा है, तो मैंने क्या लिखा, फाइव की पावर टू, फोर की पावर टू, ठीक है, दोनों की पावर आएगी अलग अलग, और यहाँ पे बना, यहाँ पे ये बना five into five, four into four, तो अब इनको मल्टीप्लाई कर दो, आपके पास आंसर आ जाएगा। Is this clear? चलो नेक्स्ट करते हैं। हम्म। एक इसका रूल रह गया, फिफ्थ रूल है।
अगर किसी की पावर ज़ीरो हो तो क्या आंसर होना चाहिए? अगर किसी की भी पावर ज़ीरो होती है तो आंसर हमेशा वन होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको दिया है थ्री की पावर ज़ीरो आंसर वन, थ्री की पावर ज़ीरो आंसर वन, फोर की पावर ज़ीरो आंसर वन। तो रूल is that कि किसी की भी पावर अगर मान लो ऐसे आपको क्वेश्चन में लिखा जाता है ये, तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं, आंसर सीधा वन, ठीक है। टू की पावर ज़ीरो आंसर वन, थ्री की पावर ज़ीरो आंसर वन, फाइव की पावर ज़ीरो आंसर वन। मतलब किस, अगर किसी नंबर की पावर ज़ीरो है तो आंसर हमेशा वन रहेगा। ये आपका रूल है। अब देखो जो अभी तक मैंने इसका कंक्लूजन निकाल रही हूँ कि जो शॉर्ट समरी जिसको बोलेंगे कि जो हमने रूल सीखे जो आपके काम आएंगे इस चैप्टर को करने के। फर्स्ट रूल हमने देखा था कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ए की पावर माइनस एम, तो हम इसको ए की पावर एम, ठीक है, ये लिखा था मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में। और हमने क्या सीखा था कि ए की पावर एम इंटू ए की power n, base are same, तो अगर बेस सेम है तो पावर जो है ऐड होती हैं, तो ये पावर ऐड कर दी। सेकंड रूल हमने ये सीखा था कि ए की पावर एम डिवाइड ए की पावर एन, बीच में डिवाइड का साइन है तो एम माइनस एन। थर्ड हमने ये किया कि ए और बी इसकी अगर पावर एम है तो हम इसको अलग अलग करके डिजिट को उसकी पावर जो है लिख सकते हैं। अब फोर्थ रूल ये था कि अगर किसी की पावर ज़ीरो है तो आंसर वन। फिफ्थ ये था कि अगर आपके पास ऐसे दिया है ए की पावर एम और एन, ठीक है, तो ये जो है पावर जो है ऐड हो जाती है, तो ए एम एन आंसर आएगा। इस वीडियो में मैंने आपको पावर एंड एक्सपोनेंट के बेसिक क्लियर कर दिए। इससे आप अपना लेसन जो है घर बैठे आराम से स्टार्ट करोगे। नेक्स्ट वीडियो में इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो आपको पेपर में डेफिनेट आते हैं वो मैं आपको करवाऊंगी, ठीक है। उसमें चाहे मैं दस क्वेश्चन कराऊं चाहे मैं पाँच कराऊं, पर आपको रूल तब तक आप रिवाइज करो, ठीक है। अपनी कॉपी नोटबुक बनाओ, उसमें हम ये फॉर्मूले लिखो, उसके बाद आप क्वेश्चन पे जाना। अभी मैंने उतना को बेस आपका तैयार कर दिया कि जितने भी मैंने अभी क्वेश्चन करवाए हैं आपको जो है बेसिक क्लियर हो गए होंगे। तो आप इसको जो है वीडियो को अगर मान लो एक टाइम में नहीं समझ आता है, इसको पॉज करके या इसको रिपीट करके बार बार देखो ताकि आपको रूल जो है याद हो जाए। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है, आपको बेसिक क्लियर हुए हैं, आपके कंसेप्ट्स क्लियर हैं, तो आप मेरे जो है चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको जो है नेक्स्ट लेक्चर जो है इसके मिल जाए, ताकि आपके पेपर में हेल्प हो जाए। आप मेरे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और अच्छे अच्छे कमेंट दो ताकि हम मोटिवेट हों और आपके लिए अच्छा मटेरियल लेके आए। Thank you so much.